हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel tech seek pro में। तो जैसा आपको पता है, हम डिस्कस कर रहे हैं इसरो के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को, और इस समय हम पेपर डिस्कस कर रहे हैं विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर का, जिसकी एग्जामिनेशन डेट है 10 फरवरी 2019। तो पिछले वीडियो में हमने 55 क्वेश्चन तक डिस्कस कर लिया था। इस वीडियो में हम 56 से लेकर के 80 नंबर क्वेश्चन तक डिस्कस करेंगे। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन आप वीडियो को अंत तक देखिएगा। हम हर एक क्वेश्चन को पूरे डिटेल में टच करने वाले हैं, ठीक है, उस क्वेश्चन के पूरे बेसिक को समझने वाले हैं। तो keep patience and watch the video till end. So let us start today video. First question is 56 number, tail stock in lathe can be used for. Lathe में टेल स्टॉक का प्रयोग किस लिए किया जाता है? तो आपको पता है कि लेथ में टेल स्टॉक का काम किस लिए किया जाता है। तो सबसे पहला उसका काम होता है होल्डिंग ड्रिल एंड रीमर। जो भी ड्रिल, रीमर और काउंटर बोरिंग, काउंटर सिंकिंग के टूल होते हैं, उसको होल्ड करने का काम करता है। साथ ही साथ जब हम कोई उस पर लंबा वर्क पीस, काफ़ी बड़ा जॉब हम क्या करते हैं, सेंटर के बीच उसको हमें सपोर्ट करना होता है, उस पर कुछ अदर ऑपरेशन करने होते हैं, उसको सेंटर के बीच बांध कर, तो बड़े जॉब को सपोर्ट करने का कार्य भी किसके द्वारा किया जाता है, टेल स्टॉक के द्वारा ही किया जाता है। साथ ही साथ क्या करता है वो, holding drill chuck with taper shank, और जो टेपर सैंक वाले ड्रिल बिट होते हैं वो भी क्या करता है, टेल स्टॉक के स्पिंडल में भी उसको होल्ड किया जाता है। तो ये तीनों क्या है, टेल स्टॉक के काम ऊपर आपको दिए गए हैं। तो यहाँ से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा कि टेल स्टॉक का प्रयोग किस लिए किया जाता है, तो ड्रिल, रीमर, इसके साथ साथ काउंटर सिंक, काउंटर बोरिंग, फिर ड्रिल चक को होल्ड करने के लिए प्रयोग किया जाता है, लंबे जाप को सपोर्ट करने के लिए प्रयोग किया जाता है। साथ ही साथ टेपर टर्निंग करने के लिए भी हम क्या करते हैं, टेल स्टॉक की बॉडी को ऑफसेट करके टेल स्टॉक के द्वारा हम क्या करते हैं, टेपर टर्निंग भी करते हैं। तो ये कुछ क्वेश्चन है जो कि पूछे जाते हैं। अब यहाँ पूछा जाता है कि लंबे जाप को सपोर्ट करते समय जो हम इसमें सेंटर लगाते हैं, तो कौन सा सेंटर हेड स्टॉक में लगा होता है और कौन सा सेंटर टेल स्टॉक में लगा होता है। तो जो सेंटर हेड स्टॉक में लगा होता है वो जॉब के साथ रोटेट करता है, इसलिए उसे हम लाइव सेंटर के नाम से जानते हैं। और जो टेल स्टॉक में सेंटर लगा होता है वो जॉब के साथ रोटेट नहीं करता, इसलिए उसे हम डेड सेंटर के नाम से जानते हैं। लाइव सेंटर हो या डेड सेंटर हो, दोनों का एंगल कितना होता है, 60 डिग्री का एंगल रखा जाता है। ये आपको क्लियर होना चाहिए। यहाँ पर एक और क्वेश्चन पूछा जाता है, जब हम दो जॉब को क्या करते हैं, जब हम किसी लंबे वर्क पीस को सेंटर के मध्य बांध कर क्या करते हैं, उसकी टर्निंग करते हैं, या कह लीजिए टेपर टर्निंग करनी होती है हमें जॉब को सेंटर के मध्य बांध कर, तो वहाँ पर टेल स्टॉक में कौन से सेंटर के द्वारा जॉब को सपोर्ट किया जाता है, तो होता है बाल सेंटर। बाल सेंटर के द्वारा क्या करते हैं हम, टेपर टर्निंग करते समय जॉब को सपोर्ट करते हैं। नेक्स्ट पूछा जाता है फेसिंग करते समय टेल स्टॉक में कौन सा सेंटर यूज करते हैं, तो उस समय हम यूज करते हैं हाफ सेंटर का, ठीक है। तो ये कुछ फेमस क्वेश्चन है जो कि टेल स्टॉक से पूछे जाते हैं, तो आशा करते हैं आपको क्लियर हो गया होगा। पूछा जाता है टेपर टर्निंग करते समय टेल स्टॉक के किस पार्ट को ऑफसेट किया जाता है, तो उसकी बॉडी को ऑफसेट किया जाता है। इसमें ग्रेजुएशन किस में बने होते हैं, तो ग्रेजुएशन mm में बने होते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 57 number question, hypotenuse and base of a right angle triangle is 13 centimetre and 5 centimetre respectively, its height is. कोई एक समकोणीय त्रिकोण है, समकोण त्रिभुज है, उसका कर्ण कितना है 13 सेंटीमीटर है, आधार कितना है 5 सेंटीमीटर है, तो उसकी ऊंचाई कितनी होगी, हमें क्या करना है, यही कैलकुलेट करना है। तो देख लेते हैं 57 नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, कैसे इसको हम सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हमें क्या देखा है, एक राइट एंगल ट्रायंगल दे रखा है। तो राइट एंगल ट्रायंगल कुछ इस प्रकार से बनाते हैं, जो कि यहाँ पर एक एंगल इसका क्या होता है 90 डिग्री का होता है। मान लिया हमने इसका नाम क्या है ABC को एक राइट एंगल ट्रायंगल है, जिसमें B क्या है 90 डिग्री का राइट एंगल है। ठीक, यहाँ पर कर्ण कितना दे रखा है, हाइपोटेनियस 13 सेंटीमीटर दे रखा है, बेस इसका आधार कितना दे रखा है 5 सेंटीमीटर दे रखा है। हमें निकालना है कि यहाँ पर हमें इसकी हाइट निकालनी है। हाइट को हम यहाँ पर क्या कहते हैं, इसको लंब कहते हैं, मीन्स परपेंडिकुलर कहते हैं। तो फार्मूला क्या होता है अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार, हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल टू बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। हिंदी में बात की जाए तो कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। कर्ण हमें 13 दे रखा है, 13 का स्क्वायर करेंगे 169 हो जाएगा। बेस हमें 5 दे रखा, 5 का स्क्वायर करेंगे 25, इधर भेज देंगे तो 25 माइनस हो जाएगा। 169 में से 25 को माइनस करेंगे 144 आएगा। 144 का जब हम वर्ग स्क्वायर रूट निकालेंगे तो कितना निकल के आएगा, 12 निकल के आ जाएगा। तो यहाँ से हमारा जो परपेंडिकुलर है या कह सकते हैं जो हाइट है वो कितनी है, 12 सेंटीमीटर इसकी हाइट हो जाएगी। बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन था, पाइथागोरस प्रमेय से हम क्या कर सकते हैं, इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो आंसर कौन सा हो जाएगा 57 नंबर का, सी ऑप्शन 12 सेंटीमीटर यहाँ से सही हो जाएगा। चलते हैं, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 58 नंबर की तरफ। यहाँ पर पूछा गया है eccentric turning can be done using, means जब हमें इसेंट्रिक टर्निंग करनी होती है तो वहाँ पर किस मतलब जॉब को सपोर्ट करने, जॉब को होल्ड करने के लिए किस चक का प्रयोग किया जाता है। टर्निंग दो प्रकार की होती है, एक होती है सेंट्रिक टर्निंग और एक होती है इसेंट्रिक टर्निंग। तो सेंट्रिक टर्निंग क्या होती है, मान लीजिए कोई दो डायमीटर है, ठीक इस प्रकार का हमारा कोई 2 से 3 डायमीटर है, तो यहाँ पर सेंट्रिक टर्निंग में क्या होगा, इन सभी का जो एक्सिस होगा ये एक ही होगा, ठीक है। और इसेंट्रिक टर्निंग में क्या होगा, इसेंट्रिक टर्निंग में हर डायमीटर का सेंटर क्या होगा, अलग अलग होगा। जैसे हमारा ये पहला हो गया तो इसका सेंटर लाइन हमारी ये हो गई, दूसरा डायमीटर हमारा अगर यहाँ है तो इसकी सेंटर लाइन कहीं यहाँ पर हो गई, ठीक। ऐसे मान लीजिए तीसरा डायमीटर है तो हमारा इसकी सेंटर लाइन यहाँ हो गई। तो अलग अलग डायमीटर का सेंटर क्या होता है, अलग अलग होता है। तो इस प्रकार की टर्निंग को क्या कहते हैं, इसेंट्रिक टर्निंग के नाम से जाना जाता है। जैसे क्रैंक शाफ्ट हो गया तो किसका एग्जाम्पल हो, इसेंट्रिक शाफ्ट का एक एग्जाम्पल होता है। तो ये पूछा जाता है कि इसेंट्रिक टर्निंग करते समय जॉब को हम किसमें सपोर्ट करते हैं, किसमें होल्ड करते हैं, तो बेसिकली उस समय प्रयोग किया जाता है फोर्जा चक्का। किसका प्रयोग किया जाता है, फोर्जा चक का या फिर फेस प्लेट का प्रयोग करके हम इसेंट्रिक टर्निंग करते हैं, ठीक है, जिसमें हम इरेगुलर जॉब को, अनियमित आकार की जॉब को होल्ड कर सकते हैं। क्योंकि फोर्जा चक के जो चारों जा होते हैं, मतलब इसे स्वतंत्र चक के नाम से भी जाना जाता है, इंडिपेंडेंट चक के नाम से जानते हैं। इसके चारों जक क्या होते हैं, आपस में मतलब अलग अलग मूव करते हैं, एक दूसरे से मतलब कनेक्ट नहीं होते हैं। हर एक जा को हम क्या कर सकते हैं, इंडिपेंडेंटली मूव कर सकते हैं, ठीक है। तो अपनी आकार के अनुसार, अपने जॉब के आकार के अनुसार उसको हम आवश्यक रूप में सेट कर सकते हैं। बात की जाए थ्री जा चक्की, तो इसको जो तीनों जा होते हैं एक साथ मूव करते हैं, इसे हम क्या कहते हैं, सेल्फ सेंटरिंग चक के नाम से जानते हैं। तो इसमें हम क्या करते हैं, ऐसे जॉब को होल्ड करते हैं, मतलब जो रेगुलर जॉब होते हैं, जैसे कोई सिलेंड्रिकल जॉब हो गया, हेक्सागोनल जॉब हो गया, ऑक्टागोनल जॉब हो गया, मीन्स रेगुलर वर्क पीस को हम क्या करते हैं, इसमें होल्ड करते हैं। तो यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, इसेंट्रिक टर्निंग के लिए फोर जा चक सही हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 59 नंबर क्वेश्चन की तरफ। The range of surface roughness value RA for the three triangle finish is. तीन त्रिकोण फिनिश के लिए सतह रुक्षता RA की सीमा क्या है? सॉरी फॉर डिस्टर्बेंस। यहाँ पर हमारा 59 नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, the range of surface roughness value RA for three triangle finish, means तीन त्रिकोण फिनिश के लिए सतह रुक्षता RA का मान कितना होता है। तो ये बेसिकली सरफेस फिनिश का क्वेश्चन है। आपको पता होगा कि जब हम सरफेस फिनिश को, सरफेस रफनेस को ड्राइंग में दर्शाते हैं तो उसको किसके द्वारा दर्शाया जाता है, ट्रायंगल त्रिभुज के सेम, मतलब क्या करते हैं, त्रिभुज के साइन के द्वारा उसको हम दर्शाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर त्रिभुज का जो वैल्यू होती है अलग अलग होती है। बात की जाए सरफेस रफनेस की तो कहाँ तक होती है, 0.025 से लेकर के 50 mm 50 माइक्रोन तक हम सरफेस रफनेस को ट्रायंगल के द्वारा दर्शाते हैं। जिसको अगर बात की जाए रफनेस ग्रेड के नंबर की, तो रफनेस ग्रेड नंबर कितना होता है, N1 से लेकर के N12 तक 12 ग्रेड में आपके सरफेस रफनेस के नंबर होते हैं, जिनको डिफरेंट डिफरेंट ट्रायंगल के द्वारा दर्शाया जाता है। यहाँ पर पूछा जाता है जो हमारा N1 है, ठीक है, N1 उसके साथ साथ N2, ठीक, N1, N2 और N3, इसके लिए जो हम ट्रायंगल बनाते हैं वो कितना ट्रायंगल बनाते हैं, तो वहाँ पर हमारे ट्रायंगल की संख्या 4 होती है। कितना ट्रायंगल बनाया जाता है, N1, N2, N3 के लिए 4 ट्रायंगल, 4 त्रिभुज के द्वारा इन तीनों को दर्शाया जाता है। मीन्स सबसे हाई ग्रेड की सरफेस फिनिश होती है N1, N2, N3, ठीक। तो अगर 4 त्रिभुज दिया गया है तो मतलब वो सबसे ज़्यादा सरफेस फिनिश है। बात की जाए N1 की वैल्यू कितनी होती है, तो स्टार्ट होता है हमारा 0.025 से। अब इसी को 2 से मल्टीप्लाई करते चले जाइए, आपको आगे की वैल्यू मिलती चले जाएगी। 0.025 N1 की वैल्यू हो गई, पॉइंट मतलब इसे 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 0.05 निकल के आएगा, ये N2 की वैल्यू हो गई। इसको जब हम पॉइंट इसको 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना निकल के आएगा, तो वहाँ पर निकल के आएगा 0.1 निकल के आएगा, ये N3 की वैल्यू हो गई।
तो चार त्रिभुज के अगर रेंज पूछा जाए तो कितना होता है, 0.025 से लेकर 0.1 के बीच में होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट चलते हैं N4, N5 और N6 की बात की जाए तो N4 की वैल्यू हमारी होती है 0.2, N4 की वैल्यू होती है, सॉरी N5 की वैल्यू होती है 0.4, N6 की वैल्यू होती है 0.8, ठीक। क्या करते हैं, इसी को डबल डबल करते चले जाते हैं। N4 की वैल्यू 0.2, N5 की वैल्यू 0.4, N6 की वैल्यू होती है 0.8। ये सब किस में होता है, माइक्रोन में होता है। और इनको दर्शाने के लिए कितने त्रिभुज का प्रयोग किया जाता है, तो इनको दर्शाने के लिए 3 त्रिभुज का प्रयोग किया जाता है। यही क्वेश्चन में भी पूछा गया है कि अगर ड्राइंग में 3 त्रिभुज दिया गया है तो इसकी सरफेस रफनेस वैल्यू कितनी होगी। तो इसकी जो सरफेस रफनेस वैल्यू होगी कहाँ, 0.2 से लेकर के और 0.8 के बीच में होती है। कितनी होती है, 0.2 से लेकर के 0.8 के बीच में इसकी वैल्यू होती है। नेक्स्ट अगर बात की जाए N5 तक हमने अभी डिस्कस किया, सॉरी N6 तक बात की जाए N7, N8 और N9 की, तो N7 को हम किसके द्वारा दर्शाते हैं, 1.6 के द्वारा दर्शाते हैं, 1.6 माइक्रोन। N8 की वैल्यू कितनी होती है, 3.2 माइक्रोन होती है। और N9 की वैल्यू कितनी होती है, तो N9 की वैल्यू होती है 6.3 माइक्रोन। और इसको N7, N8, N9 को दर्शाने के लिए हम प्रयोग करते हैं 2 त्रिभुज का। अगर ड्राइंग में 2 त्रिभुज दिया गया है तो किसको दर्शा रहा है, N7, N8, N9 को दर्शा रहा है, जिसकी रफनेस वैल्यू 1.6 से लेकर के 6.3 माइक्रोन के बीच में होती है। नेक्स्ट बात की जाए N9 हो गया हमारा, फिर आता है N10, N11। तो N10 को वैल्यू कितनी होती है, तो N10 की वैल्यू हो जाती है 12.5 माइक्रोन। N11 की वैल्यू हो जाती है 25 माइक्रोन। और इसको दर्शाने के लिए केवल और केवल एक त्रिभुज का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट आता है N12। N12 की वैल्यू होती है 50 माइक्रोन और इसको दर्शाने के लिए कैसे रफनेस सिंबल का प्रयोग कर लिया जाता है। तो आशा करते हैं आपको क्लियर हो गया होगा। कहाँ से 0.025 से लेकर के 50 माइक्रोन तक होता है, इसकी वैल्यू होती है N1 और इसकी वैल्यू होती है N12। इसी को आप क्या करते हैं, 2 से मल्टीप्लाई करते जाइए, आगे की वैल्यू आपको मिलती जाएगी। हमें इस क्वेश्चन में पूछा गया है 3 त्रिभुज के लिए, तो 3 त्रिभुज के लिए बेसिकली बात की जाए तो कहाँ से कहाँ तक होती है, तो 3 त्रिभुज के लिए हमारा N1, N2, N3 4 त्रिभुज हो गया, ठीक। अब फिर N4, N5, N6 किस में आते हैं, 3 त्रिभुज में आते हैं, ठीक है। तो N4 की वैल्यू कहाँ से चालू होती है, 0.2 से चालू हो करके कहाँ तक आती है, 0.8 तक आती है, ठीक है। 0.2 से 0.8 के बीच में आती है। तो यहाँ बात की जाए पहला ऑप्शन ये हमारा मैच नहीं करता है, दूसरा ऑप्शन ये हमारे 4 त्रिभुज के लिए, सॉरी त्रिभुज के लिए मैच करता है। फिर बात की जाए लेस देन 0.025, तो ये हमारा 0.025 यानी 1 के लिए होता है। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी कुछ इसके बीच में आ जाता है कि 0.8 तक हमारी वैल्यू इसकी जाती है, 0.2 से लेकर के 0.8 तक इसकी वैल्यू जाती है N3 की। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा इससे थोड़ा मैच कर रहा है, तो ये ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, 60 नंबर क्वेश्चन की तरफ। Which one of the following is an example of comparator. बात की जाए तो यहाँ निम्नलिखित में से कौन सा कंपैरेटर का एक उदाहरण दिया गया, मीन्स कौन सा एक तुलनात्मक माप लेता है, इस कंपेयर करने का काम करता है। तो वर्नियर कैलिपर की बात की जाए तो डायरेक्ट रीडिंग मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है। माइक्रोमीटर, स्टील रूल ये भी क्या है, डायरेक्ट मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट के अंतर्गत आते हैं। माइक्रोमीटर, वर्नियर कैलिपर ये हमारा प्रिसीजन इंस्ट्रूमेंट है। स्टील रूल हमारा नॉन प्रिसीजन है। स्टील रूल की एक्यूरेसी 0.5 mm, माइक्रोमीटर की एक्यूरेसी 0.01 mm, वर्नियर कैलिपर की 0.02 mm एक्यूरेसी होती है। यहाँ पर जो हमारा डायल गेज होता है इस पर कोई ग्रेजुएशन नहीं बनी होती है, ये क्या करता है, कंपेयर करके माप लेने का कार्य करता है। तो यहाँ से कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, डायल गेज। 61 नंबर इससे कुछ मिलता जुलता ही है। Which of the following is an instrument for indirect angle measurement. निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा उपकरण है जिसका प्रयोग अप्रत्यक्ष कोण मापन के लिए किया जाता है, मीन्स जिस पर ग्रेजुएशन नहीं बनी होती है। तो यहाँ से हमारा सही हो जाएगा बेबल गेज। ठीक, बेबल गेज जितने भी बेसिकली गेज होते हैं उसके द्वारा क्या किया जाता है, अप्रत्यक्ष माप, इनडायरेक्ट मेजरमेंट लिया जाता है। ठीक, उसके द्वारा बेसिकली चेक किया जाता है, कंपेयर किया जाता है कि हमारा सही साइज में फिनिश है या फिर नहीं है। ठीक है, तो ऐसे बेबल गेज का प्रयोग क्या करते हैं हम, अप्रत्यक्ष रूप से, इनडायरेक्ट रूप से किसी भी एंगल को मेजर करने के लिए, मेजर ना कह के अगर चेक कहा जाए तो ज़्यादा सही होगा, मीन्स इसको चेक करने के लिए प्रयोग किया जाता है। बात की जाए बेबल प्रोटेक्टर की, तो बेबल प्रोटेक्टर का प्रयोग किया जाता है 1 डिग्री के एक्यूरेसी में कोण की मेजरमेंट करने के लिए। वर्नियर बेबल प्रोटेक्टर आता है तो 5 मिनट की एक्यूरेसी में कोण को मेजर करने के लिए। साइन बार का प्रयोग किया जाता है 1 मिनट की एक्यूरेसी में कोण को मेजर करने के लिए, और इसके द्वारा क्या करते हैं हम, टेपर की जांच भी कर सकते हैं 1 मिनट की एक्यूरेसी में। कॉम्बिनेशन सेट हमारा क्या होता है, 3 सेट का समूह होता है जिसमें बेसिकली आपके क्या 3 सेट पाए जाते हैं, उनके द्वारा हम क्या करते हैं, different different operation means different different हम उसकी मार्किंग करते हैं, चेकिंग करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट बात की जाए अगर कॉम्बिनेशन सेट की डिटेल, अगर बात की जाए कॉम्बिनेशन सेट की, तो इसमें जो आपके 3 सेट पाए जाते हैं उसमें सबसे पहला होता है कॉम्बिनेशन मीन्स स्क्वायर हेड। ठीक है, फिर उसके बाद आता है centre head, square head, centre head, और एक होता है प्रोटेक्टर हेड। प्रोटेक्टर हेड में 1 डिग्री की एक्यूरेसी में हम कोण का मेजर कर सकते हैं, उसकी चेकिंग कर सकते हैं। सेंटर हेड का प्रयोग किसी राउंड बार की सेंटर को मार्क करने के लिए किया जाता है। स्क्वायर हेड का प्रयोग 45 डिग्री और 90 डिग्री पर क्या करते हैं, कोण की मेजरिंग और चेकिंग कर सकते हैं।
Next 62 number, which of the following welding is done in high vacuum chamber. उच्च निर्वात कक्ष में निम्नलिखित में से कौन सी वेल्डिंग प्रक्रिया की जाती है? तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा electron beam welding. Electron beam welding क्या होती है? बेसिकली जहाँ पर भी इलेक्ट्रॉन का काम होता है तो इलेक्ट्रॉन का काम कहाँ किया जाता है? निर्वात में किया जाता है। वैक्यूम में जहाँ पर कोई भी वायु वगैरह नहीं होती है, एयर नहीं होती है, वहीं पर हमारे क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन वाले सारे काम किए जाते हैं। तो जो इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग होती है निर्वात में की जाती है, वैक्यूम चैम्बर में की जाती है। ठीक, नेक्स्ट बात की जाए यहाँ से, अगर कई बार पूछा जाता है TIG welding के बारे में, इसका फुल फॉर्म होता है टंगस्टन इनर्ट गैस वेल्डिंग, जिसमें बेसिकली आर्गन गैस का प्रयोग किया जाता है इनर्ट गैस के रूप में, और इसमें नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड का प्रयोग किया जाता है। 63 नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, yield strength of material is determined using, means किस विधि का प्रयोग करके हम पदार्थ का पराभव सामर्थ्य निर्धारित करते हैं, पराभव सामर्थ्य उसकी ज्ञात की जाती है, कितना वो मीन्स स्ट्रेंथ उसकी कितनी है। तो ऑप्शन है impact load, tensile test, hardness test या फिर रेडियोग्राफिक टेस्ट। तो हमें क्या करनी है, उसकी स्ट्रेंथ की पता लगानी। तो स्ट्रेंथ के लिए हम क्या करते हैं, उसको टेंसाइल लोड उस पर लगाते हैं, उस पर खींचते हैं, जिसके द्वारा उसके हमारे पराभव सामर्थ्य मीन्स उसकी कह सकते हैं यील्ड स्ट्रेंथ का पता चल जाता है कि किस पॉइंट के बाद इसमें क्या होता है, मीन्स प्लास्टिसिटी का गुण आ जाएगा। एक पॉइंट होता है यील्ड पॉइंट, तो जो भी यील्ड पॉइंट क्या होता है, एक ऐसा पॉइंट होता है जहां तक कोई भी मटेरियल की जो इलास्टिक प्रॉपर्टी होती है उसमें रहती है। यील्ड पॉइंट के बाद क्या होता है, वो इलास्टिसिटी का गुण खत्म हो जाता है और क्या होता है, उसमें परमानेंट डिफॉर्मेशन होने लगता है, प्लास्टिसिटी के स्टेज को प्राप्त कर लेता है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, उसमें टेंसाइल लोड लगाते हैं और देखते हैं कि किस पॉइंट तक मतलब वो बल रिमूव करने के बाद हम फोर्स को रिमूव कर लेते हैं, हटा लेते हैं, तो वापस आ जाता है। तो जिस पॉइंट तक वापस आ जाता है उसकी इलास्टिक लिमिट होती है, वो यील्ड पॉइंट के अंदर होता है। जब हम उसको यील्ड पॉइंट के ऊपर मतलब लेकर जाते हैं उसका टेंसाइल फोर्स, तो उसमें क्या होता है, प्लास्टिक डिफॉर्मेशन हो जाता है। तो यहाँ से हो जाएगा tensile test yield. Next 64 question की बात की जाए, ultrasonic testing is done in material to determine. किसी भी पदार्थ में अल्ट्रासोनिक पराश्रव्य परीक्षण किस गुण का पता लगाने के लिए किया जाता है? तो बेसिक जो अल्ट्रासोनिक टेस्ट होती है ये क्रैक का पता लगाने के लिए की जाती है कि जो कोई सरफेस है उसके नीचे क्रैक, उसमें कोई ब्लो होल्स हैं या फिर नहीं है, तो इसको पता लगाने के लिए मीन्स कौन सा टेस्ट किया जाता है, तो यहाँ पर किया जाता है अल्ट्रासोनिक टेस्ट। बात की जाए 65 नंबर क्वेश्चन की, if thread is designed at M12 into 1.25 1.25 designate the, कोई हमारी एक थ्रेड है जिसको हमने M12 into 1.25 से क्या किया है, उसको लिखा है, तो यहाँ पर 1.25 का मतलब क्या हो जाएगा? तो बात की जाए यहाँ पर M का मतलब होता है मीट्रिक थ्रेड है, 12 क्या है उसका मेजर डायामीटर है, 1.25 क्या है उस थ्रेड की पिच है। तो मीट्रिक थ्रेड जिसका मेजर डायमीटर 12 mm, पिच कितनी है 1.25 mm है, तो यहाँ पर 1.25 क्या दिखा रहा है, पिच डायमीटर ऑफ थ्रेड दिखा रहा है, पिच ऑफ थ्रेड दिखा रहा है, तो बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं 66 नंबर क्वेश्चन की। Name the instrument used for checking the gap between matching part. कोई दो मैचिंग पार्ट हैं, ठीक है, मेल फीमेल पार्ट कह सकते हैं, उनके बीच के गैप को मापने के लिए, क्लियरेंस की जांच करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर प्रयोग किया जाता है फिलर गेज का। फिलर गेज के द्वारा हम क्या कर सकते हैं, किसी भी मैचिंग पार्ट के बीच, मेल फीमेल पार्ट के बीच हम क्या कर सकते हैं, गैप की क्लियरेंस की जांच करते हैं। बात की जाए रेडियस गेज, तो इसी को फिलेट गेज के नाम से भी जाना जाता है। इसका प्रयोग किसी इंटरनल या फिर एक्सटर्नल रेडियस को चेक करने के लिए किया जाता है। ड्रिल गेज का प्रयोग जब हम ड्रिल की ग्राइंडिंग करते हैं तो उसका लिप एंगल चेक करने के लिए ड्रिल गेज का प्रयोग किया जाता है। 67 नंबर क्वेश्चन की बात की जाए, the process of enlarging and finishing a hole is known as. कोई एक हमारा होल बना हुआ है, ऑलरेडी ड्रिल किया हुआ है, इस होल को पूर्ण गहराई तक बड़ा करने मीन्स इस छिद्र को बड़ा करने और पूर्ण रूप से जो फिनिश करने की प्रक्रिया होती है इसको किस नाम से जाना जाता है। मीन्स हमारा कोई होल है, इसको हमें क्या करना है, मीन्स छिद्र को बड़ा करना है और उसके साथ साथ छिद्र को क्या करना है, मीन्स फिनिश करना है। The process of enlarging and finishing of a hole is known as. तो बेसिकली बात की जाए फिनिशिंग किस में होती है, जो फिनिशिंग हमारी रीमिंग में होती है। अब इनलार्जिंग का मतलब यहाँ क्या है कि उस होल को थोड़ा सा बड़ा करना, ना कि इतना ज़्यादा बड़ा करना, ठीक। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, हमारा रीमिंग ऑप्शन सही हो जाएगा कि रीमिंग के द्वारा हम क्या कर सकते हैं, होल को उसके परिशुद्ध आकार में बनाते हैं और साथ ही साथ उसको फिनिश भी करते हैं। जब भी हम कभी क्या करते हैं, ड्रिल करते हैं, तो रीमिंग के लिए जो अलाउंस होता है अकॉर्डिंग टू डायमीटर के अनुसार हम उतना मटेरियल पहले से छोड़ देते हैं। तो होल को बड़ा करने और पूर्ण रूप से फिनिश करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, रीमिंग कहलाती है। बात कीजिए अदर ऑप्शन की, तो काउंटर बोरिंग क्या होती है, कोई भी हमारा ड्रिल किया गया होल है, ठीक है, तो उसमें सॉकेट हेड स्क्रू को बैठाने के लिए उसको एक निश्चित गहराई तक बड़ा करने की जो प्रक्रिया होती है वही क्या कहलाती है, काउंटर सिंकिंग कहलाती है। कुछ इस प्रकार से जो हम बनाते हैं सरफेस पर वो क्या होती है, काउंटर सिंकिंग कहलाती, सॉरी काउंटर बोरिंग के नाम से जानी जाती है। Socket head screw, Allen screw को बैठाने के लिए जब हम ऊपर क्या करते हैं, थोड़ी गहराई तक उसको बड़ा करते हैं उसके डायमीटर को, इसे काउंटर बोरिंग कहते हैं। काउंटर सिंकिंग तो कोनिकल शेप में उसे क्या करते हैं, हम होल को बड़ा करते हैं, तो प्रोसेस काउंटर सिंकिंग कहलाती है। स्पॉट फेसिंग जो होल का ओपनिंग होता है, सिरा होता है, उसको क्लीन करना, वहाँ से बर वगैरह को रिमूव करना, जिससे क्या हो सके बेरिंग सरफेस मिल सके, हमारा जो नट बोल्ट नट है वो आराम से बैठ सके होल के ऊपर, वाशर जो प्रयोग कर रहे हैं उसको बेरिंग एरिया प्रदान हो सके, तो इसके लिए हम स्पॉट फेसिंग का प्रयोग करते हैं। 68 नंबर क्वेश्चन की बात की है तो यहाँ पर पूछा गया है area of a square circumscribing a circle of diameter 6 centimetre. 6 centimetre व्यास का कोई एक हमारा वृत्त है, ठीक है, उस वृत्त को परिगत करने वाले वर्ग का क्षेत्रफल कितना होगा। तो यहाँ से क्या पूछा गया, हम आपको फिगर बना के क्लियर करते हैं। यहाँ पर हमारा कोई क्या है, एक सर्किल है, इसका डायमीटर कितना है, 6 सेंटीमीटर। अब इस जो सर्किल के बाहर बाहर अगर इसके हम भुजाओं को टच करता हुआ एक बनाए, क्या बनाए, एक वर्ग बनाए, ठीक है, एक स्क्वायर बनाए, तो इस स्क्वायर का क्षेत्रफल कितना होगा यही हमें बताना है। जैसा कि आप फिगर में देख पा रहे हैं, अगर बात की जाए हमें वर्ग का क्षेत्रफल निकालने के लिए, तो उसके लिए फार्मूला क्या होता है, A square mean side into side. तो हमें साइड पता होनी चाहिए सबसे पहले। अब आप देख पा रहे हैं यहाँ पर डायमीटर क्या है, ये इसके दोनों साइड को टच कर रहा है, तो डायमीटर क्या होगा, इस वर्ग के साइड के बराबर हो जाएगा। चाहे आप यहाँ से यहाँ लीजिए डायमीटर, ठीक, चाहे आप यहाँ से यहाँ लीजिए डायमीटर, तो दोनों कंडीशन में क्या है, वर्ग के साइड के बराबर ही इसका डायमीटर है। तो वर्ग का सॉरी जो सर्किल का डायमीटर कितना दिया है, 6 सेंटीमीटर दिया है, तो यही क्या हो जाएगा, साइड ऑफ स्क्वायर हो जाएगा 6 सेंटीमीटर। हमें फार्मूला पता है कि एरिया ऑफ स्क्वायर कैसे निकालते हैं, साइड इंटू साइड से निकालते हैं। तो 6 इंटू 6 कितना हो जाएगा, 36 सेंटीमीटर स्क्वायर यहाँ से निकल के आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा सही हो जाएगा, option number sorry 36 centimetre square हमारा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाता है। नेक्स्ट बात की जाए 69 नंबर क्वेश्चन की, the process of producing a flat sheet for a bolt head at opening of a drilled hole. अभी हमने ऊपर ही थोड़ी देर पहले बात की थी कि ड्रिल किए गए किसी छिद्र के खुले सिरे पर, मीन्स ऊपरी सिरे पर बोल्ट के हेड को बैठाने के लिए या जो हमारा वाशर वगैरह उसको बैठाने के लिए एक सपाट सीट निर्मित की जाती है, उसको प्लेन किया जाता है। तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, तो इस प्रोसेस को हम स्पॉट फेसिंग के नाम से जानते हैं। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 70 number, thread plug gauge are used to check. Thread plug gauge का प्रयोग किसकी मीन्स किस को जांचने के लिए प्रयोग किया जाता है। ठीक, यहाँ पर ऑप्शन दिया गया external thread, internal thread, shaft या फिर छिद्र की जांच के लिए। तो बात की जाए प्लग गेज की, तो सबसे पहले प्लग गेज की बात करते हैं। तो प्लग गेज का प्रयोग किया जाता है किसी भी इंटरनल फीचर को चेक करने के लिए, होल के फीचर को चेक करने के लिए। अगर वो सिंपल प्लग गेज है, ठीक, मीन सिलेंड्रिकल प्लग गेज है, तो उसका प्रयोग होल के डायमीटर को, सिंपल होल के डायमीटर को उसकी upper limit lower limit check करने के लिए प्रयोग करेंगे। टेपर प्लग गेज है तो टेपर होल को चेक करने के लिए प्रयोग करेंगे। अगर थ्रेड प्लग गेज है तो क्या करेंगे हम, उसके द्वारा इंटरनल थ्रेड की चेकिंग करने के लिए उसको प्रयोग करते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाता है। अब एक्सटर्नल थ्रेड की जांच के लिए किसका प्रयोग करते हैं, तो एक होता है रिंग गेज। तो रिंग गेज का प्रयोग किया जाता है किसी भी शाफ्ट, किसी भी बेलनाकार सिलेंड्रिकल सरफेस की जांच करने के लिए बेसिकली प्रयोग किया जाता है किसका, रिंग गेज का। अब अगर वो टेपर रिंग गेज है तो उसका प्रयोग किया जाएगा किसी टेपर सरफेस की जांच के लिए। अगर वो थ्रेड रिंग गेज है तो थ्रेड रिंग गेज का प्रयोग करेंगे एक्सटर्नल थ्रेड की जांच के लिए। अगर थ्रेड लगा हुआ है तो कहाँ प्रयोग करते हैं, थ्रेड की जांच के लिए। ठीक, तो आशा करते हैं ऑप्शन क्लियर हो गया होगा। कई बार पूछा जाता है एग्जाम में कि प्लग गेज का प्रयोग कहाँ करते हैं, तो इंटरनल डायमीटर, होल के डायमीटर को चेक करने के लिए, इंटरनल फीचर को चेक करने के लिए। अगर रिंग गेज के बारे में पूछा जाता है तो इसका प्रयोग शाफ्ट के diameter means external diameter, external feature को चेक करने के लिए प्रयोग किया जाता है।
71 नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया देख लेते हैं। Lathe bed are usually made of, साधारणतः जो भी कोई भी मशीन होती है उसके बेड किससे बनाए जाते हैं, यही पूछा गया है। तो जो लेथ बेड होता है किससे बनाया जाता है, तो ज़्यादातर जहाँ मशीनों के जो बेड होते हैं कास्ट आयरन से बनाए जाते हैं। ठीक, किससे बनाए जाते हैं, कास्ट आयरन से बनाए जाते हैं। कारण क्या होता है, तो कास्ट आयरन में कंप्रेसिव स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है, क्योंकि जो हमारा बेड होता है बेड पर ही सारा लोड क्या होता है, मशीन का बेड उस पर ही क्या होता है फिक्स किया जाता है। फिर मशीन बेड पर ही फिक्स की जाती है तो उस पर कंप्रेसिव लोड बहुत ज़्यादा पड़ता है, तो इसलिए किसका प्रयोग किया जाता है, कास्ट आयरन का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि इसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ काफ़ी ज़्यादा होती है। नेक्स्ट बात की जाए 72 नंबर क्वेश्चन की, the lathe accessories used to give extra support for long and cylinder job is known as. कोई एक हमारा दीर्घ तथा कृश कार्यों के लिए अतिरिक्त समर्थन देने पर प्रयुक्त लेख उपसाधन को किस नाम से जानते हैं। ठीक, कोई एक हमारा लंबा सिलेंड्रिकल जॉब है तो उसको हमें जब हम सेंटर के बीच मतलब कोई वर्क करते हैं, इस काफ़ी लंबा है, तो जाहिर सी बात है उसको हमें एक दूसरे तरफ से क्या देना है, उसको सपोर्ट, मतलब सेंटर के बीच वो हमारा जॉब क्या हुआ है, बंधा हुआ है। ठीक, हमने जॉब को क्या किया है, सेंटर के बीच होल्ड किया है। अब ये काफ़ी लंबा है तो काफ़ी लंबा होने के कारण बीच से क्या होता है, इसमें कुछ फ्लेक्सिबिलिटी आती है, बीच से उसमें कुछ लचीलापन आता है और झुकता है, कुछ अपने सेल्फ वेट के कारण, कुछ जब कटिंग टूल का भी इस पर वेट पड़ता है तो उसके कारण भी बीच से क्या होता है, कुछ में डिफ्लेक्शन होता है। तो इसको बीच से सपोर्ट देने के लिए किस टूल का प्रयोग, किस एसेसरीज का प्रयोग किया जाता है, यही यहाँ पर पूछा गया है। तो ऑप्शन दिया गया है dead centre, lathe dock, lathe carrier, steady rest. तो यहाँ से हमारा क्या सही हो जाएगा, स्टडी रेस्ट करेक्ट ऑप्शन निकल के आता है कि स्टडी रेस्ट का प्रयोग किसी भी हम लंबे जाबों को अतिरिक्त सपोर्ट देने के लिए प्रयोग करते हैं। यहाँ पर ध्यान देना हमें एक्स्ट्रा सपोर्ट देना है। अगर केवल पूछा जाता है कि लंबे जाब को सपोर्ट देने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, तो दूसरे सिरे से अगर पूछा जाता है, जैसे एक सिरा तो हमारा इस फेस प्लेट या फिर हेड स्टॉक में हमारा होल्ड होता है, पूछा जाता है लंबे जाब को दूसरे सिरे से सपोर्ट देने के लिए किसका प्रयोग करेंगे, तो वहाँ पर हम डेड सेंटर का प्रयोग करते हैं। लेकिन अगर पूछा जाता है कि लंबे जाब को एक्स्ट्रा सपोर्ट देने के लिए, मीन्स ऑलरेडी वो दोनों सेंटर के मध्य क्या है, होल्ड है, टेल स्टॉक और हेड स्टॉक के मध्य लाइव और डेड सेंटर के मध्य वो क्या है, जॉब हमारा होल्ड किया हुआ है। अब यहाँ पर उसको एक्स्ट्रा सपोर्ट देने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, तो यहाँ पर प्रयोग किया जाता है स्टडी रेस्ट का प्रयोग करते हैं जॉब को एक्स्ट्रा सपोर्ट देने के लिए। ठीक, जिससे कि जॉब ये इसका बेसिकली प्रयोग कब किया जाता है, जब जॉब की जो लंबाई होती है उसके व्यास से लगभग 10 गुना अधिक होती है तब प्रयोग किया जाता है। ठीक, जो भारी जॉब होते हैं उसमें उसके फ्लेक्सिबिलिटी के कारण क्या होता है, डिस्टोर्शन आता है, तो इससे बचाने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। बात की जाए स्टडी रेस्ट के प्रकार की, तो बेसिकली दो प्रकार के प्रयोग किए जाते हैं। पहला होता है फिक्स्ड स्टडी रेस्ट, जिसको हम कहाँ मतलब फिक्स करते हैं, तो इसको लेथ के बेड पर फिक्स किया जाता है। ठीक, स्थिर रहता है। इसमें 3 एडजस्टेबल पैड होते हैं जो कि किसके बनाए जाते हैं, ब्रास के बनाए जाते हैं। काफ़ी बार पूछा गया जो फिक्स्ड स्टडी रेस्ट है इसके जो पैड होते हैं किसके बनाए जाते हैं, ब्रास के बनाए जाते हैं। 3 होते हैं। ये आपस में कितने डिग्री पर सेट होते हैं फिंगर्स इसकी, तो 120 डिग्री पर इसके फिंगर को सेट किया जाता है। दूसरा जो हमारा स्टडी रेस्ट होता है जिसे हम फॉलोअर स्टडी रेस्ट के नाम से जानते हैं, इसे फॉलोअर स्टडी रेस्ट क्यों कहते हैं, क्योंकि जो ये स्टडी रेस्ट होता है इसको हम कहाँ फिट करते हैं, इसको हम सैडल पर फिट करते हैं। जो हमारी सैडल होती है कैरिज की उस पर फिक्स किया जाता है। कि इसके पैड भी किसके बने होते हैं, ब्रास के ही बने होते हैं। बट इसमें कितने पैड होते हैं, इसमें केवल 2 पैड मीन्स 2 पैर होते हैं। तीसरे पैड का काम कटिंग टूल हमारा स्वयं करता है। अब ये जाब के अनुसार क्या करता है, जाब का ही अनुसरण करता है, सॉरी कटिंग टूल का क्या करता है, अनुसरण करता है, उसी को फॉलो करता है। तो इसलिए इसे क्या कहते हैं, फॉलोअर स्टडी रेस्ट के नाम से जानते हैं। जिस पॉइंट पर हमारा कटिंग टूल वर्क कर रहा होता है, मीन्स जॉब की कटिंग कर रहा होता है, उसी पॉइंट पर यह क्या करता है, फॉलोअर स्टडी रेस्ट हमारा जॉब को सपोर्ट करने का कार्य करता है। तो यहाँ से ऐसा करते हैं कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आपको क्लियर हो जाएगा, आप उसका सही आंसर दे पाएंगे। अगर बात की जाए लेथ डॉग की, तो लेथ डॉग को ही क्या कहा जाता है, लेथ कैरियर के नाम से जाना जाता है। चाहे लेथ डॉग कहा जाए या लेथ कैरियर कहा जाए, दोनों एक ही होता है। बेसिकली इसका मटेरियल पूछा जाता है तो एक कास्ट आयरन का बनाया जाता है। इसका प्रयोग भी दो सेंटरों के मध्य जाप की टर्निंग करने के लिए करते हैं। ठीक है, जब हम क्या करते हैं, दो सेंटरों के मध्य जाप को होल्ड करते हैं तो वहाँ पर लेथ डॉग या फिर लेथ कैरियर का प्रयोग किया जाता है। 73 नंबर की बात की जाए, the narrow and thin part of file which connected to the handle is known as. File का वो संकीर्ण और पतला भाग जिसे हैंडल के साथ जोड़ा जाता है, मीन्स हैंडल में फिक्स किया जाता है, उसे किस नाम से जानते हैं, तो उसे क्या कहा जाता है, टैंक कहा जाता है। और ये ऐसा पार्ट होता है हमारे लेथ का जिसको हम हार्ड और टेम्पर नहीं करते हैं। बाकी लेथ के सारे पार्ट को क्या, सॉरी बाकी फाइल के सारे पार्ट को क्या किया जाता है, हार्ड और टेम्पर किया जाता है। ठीक, मीन्स किसका भाग होता है, फाइल का भाग होता है, जिसको हम किस में फिट करते हैं, हैंडल में फिट करते हैं। इसको हार्ड और टेम्पर नहीं करते, क्योंकि जब हम फाइल में सॉरी क्या करते हैं, इसको हम हैंडल में फिक्स करते हैं, उस समय इसको हमें चोट मारना होता है, चोट मार के इसको फिक्स करते हैं, तो अगर हार्ड और टेम्पर होगा तो क्या होगा, टूट जाएगा। बात की जाए एज की, तो फाइल के एज पे पूछा जाता है किस प्रकार के दांते कटे होते हैं, तो फाइल के एज पर सिंगल कट दांते कटे होते हैं और सेफ एज फाइल के एक एज पर दांते नहीं कटे होते हैं। टिप और पॉइंट हमारा लास्ट पार्ट होता है फाइल का। टिप और पॉइंट से लेकर के हील तक फाइल का साइज लिया जाता है। ठीक, next 74 number question, in a vernier caliper 50 division of the vernier caliper occupy 49 division of the main scale. यहाँ पर कोई हमारा एक वर्नियर कैलिपर जिसमें जो उसका 50 main division means vernier division है वो 49 मेन स्केल डिवीजन के बराबर है। अगर मेन स्केल की रीडिंग 30 mm है और 20वां हमारा वर्नियर डिवीजन मैच कर रहा है तो उस वर्नियर कैलिपर का लीस्ट काउंट कितना होगा।
सबसे पहले हमें क्या दिया गया, तो सबसे पहले दिया गया है कि जो 50 वर्नियर स्केल डिवीजन है 49 मेन स्केल डिवीजन के बराबर है। अब साधारणतः जो हमारा वर्नियर कैलिपर होता है उसमें एक मेन स्केल डिवीजन की वैल्यू कितनी होती है, 1 mm होती है। तो हमारा 50 वर्नियर स्केल डिवीजन किसके बराबर हो जाएगा, 49 मेन स्केल डिवीजन या फिर कहिए 49 mm के बराबर हो जाएगा। एक वर्नियर स्केल डिवीजन की वैल्यू निकालें तो कितनी हो जाएगी, 49/50 हो जाएगी। अब जो हमारा लीस्ट काउंट का फार्मूला होता है वर्नियर कैलिपर का क्या होता है, एक मेन स्केल डिवीजन माइनस एक वर्नियर स्केल डिवीजन। एक मेन स्केल डिवीजन की वैल्यू कितनी, 1 mm है। एक वर्नियर स्केल डिवीजन की वैल्यू कितनी, 49/50 है। जब इसको हम हल करते हैं तो कितना निकल के आता है, 1/50 0.02 mm। मीन्स जो हमारा वर्नियर कैलिपर जो हम प्रयोग करें उसका लीस्ट काउंट कितना है, 0.02 mm है। कई बार ऐसे क्वेश्चन दिए जाते हैं, डायरेक्ट आपको यहाँ पर लीस्ट काउंट नहीं दिया जाता है। अब रीडिंग हमें निकालनी है तो क्या करेंगे, सिंपली मेन स्केल डिवीजन लेंगे प्लस वर्नियर स्केल डिवीजन को हम क्या करेंगे, लीस्ट काउंट से गुणा करके मेन स्केल डिवीजन में ऐड कर देंगे। तो मेन स्केल डिवीजन हमारा 30 mm दे रखा है, वर्नियर स्केल डिवीजन की 20वीं लाइन मैच कर रही है तो इसको लीस्ट काउंट 0.02 से गुणा करेंगे तो 0.4 निकल के आएगा। 30 में 0.4 ऐड करेंगे तो 30.4 30.4 mm यहाँ से निकल के आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ये हमारा मैच करता है 30.4 mm। बात की जाए नेक्स्ट क्वेश्चन 75 नंबर की, the calculate tap drill size for an internal thread of M12 with 1.75 pitch। हमारी कोई M12 की हमारी कोई थ्रेड है जिसका पिच कितना है 1.75 mm है। M का मतलब मैट्रिक 12 मेजर डायमीटर, 1.75 क्या पिच है। तो यहाँ पर हमें कैलकुलेट करना है टैप ड्रिल साइज, मीन्स इस थ्रेड को काटने के लिए हमें कितने mm की ड्रिलिंग करनी होगी। तो सिंपली क्या करते हैं, मेजर डायमीटर में से पिच को घटा देते हैं। तो 12 में से 1.75 को घटाएंगे तो कितना आएगा, 10.25 निकल के आ जाएगा। ठीक, ये हमारा रफ थ्रेड के लिए होता है। 60% थ्रेड के लिए जनरली ये फार्मूला प्रयोग किया जाता है कि हम क्या करते हैं, मेजर डायमीटर में से पिच को डायरेक्ट माइनस कर देते हैं। ठीक, तो जब हम 12 में से माइनस करेंगे 1.75 को तो कितना निकल के आ जाएगा, 10.25 निकल के आ जाएगा। ये आपका उत्तर हो जाता है। लेकिन बात कर ली जाए अगर 100% थ्रेड काटना है तो उस कंडीशन में हम क्या करते हैं, तो उस कंडीशन में फार्मूला होता है टैप ड्रिल साइज बराबर टैप साइज माइनस 2 इंटू डी, जहाँ पर डी बराबर क्या होता है 0.61 पिच 61 पी होता है मेट्रिक के लिए, 0.61 पी, पी का मतलब पिच, ये होता है मेट्रिक के लिए। और अगर बात की जाए ब्रिटिश के लिए तो डी बराबर क्या होता है 0.63 पी हो जाता है। पिच बराबर क्या होता है 1 upon number of thread per inch होता है।
मेजर डायमीटर 12 mm दे रखा है, 2 के स्थान पर 2, डी बराबर 0.61 पी तो 61 रख देंगे। पिच के स्थान पर 1.25 दे रखा है, ठीक है, कितना दे रखा है 1.25 दे रखा हो तो इतना आएगा, ठीक है। सॉरी यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, 1.75 उसमें दे रखा है, ठीक। एक बार क्वेश्चन में देख लेते हैं कितना दे रखा है। हाँ सॉरी, यहाँ पर M12 के लिए कितना दे रखा है, 1.75 दे रखा है। तो आप क्या करेंगे 1.75 से मल्टीप्लाई करके देख लेंगे। हम क्या ले रहे हैं 1.25 लेकर के आपको समझा रहे हैं कि किस प्रकार इसको कैलकुलेट करते हैं। तो जब इसको गुणा करेंगे तो 1.525 निकल के आएगा। जब इसको 12 में से मल्टीप्लाई करेंगे तो 10.475 निकल के आ जाएगा। ये किस कंडीशन में, जब पिच 1.25 हो। जब हम पिच की वैल्यू रखेंगे 1.75 तो हमारा कुछ थोड़ा अलग निकल के आएगा, ठीक। तो उस हिसाब से आप इस फार्मूले का प्रयोग करके कैलकुलेट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको डायरेक्ट दिया गया है 1.75 को माइनस कर दिए हैं किससे, 12 में से, तो 10.25 निकल के आ जाएगा आपका। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 76 नंबर की तरफ। ये no go plug gauge is use to check the which limit of hole. कोई एक हमारा होल है, इसमें हम नो गो प्लग गेज का प्रयोग किसकी जांच के लिए करते हैं। तो नो गो का मतलब क्या है, ये हमारा होल में नहीं जाना चाहिए, ठीक। प्लग गेज हमने अभी ऊपर चर्चा किया था, प्रयोग होल की लिमिट जांचने के लिए, इंटरनल फीचर जांचने के लिए करते हैं। इसमें दो साइज, दो सिरे होते हैं, एक होता है गो सिरा, एक दूसरा होता है नो गो सिरा। तो गो सिरा हमारा होल में चला जाना चाहिए। अगर गो सिरा हमारा होल में नहीं जाता है तो हमारा होल क्या है, दिए गए साइज से छोटा है। तो कह सकते हैं गो सिरे का प्रयोग करते हैं लोअर लिमिट की जांच करने के लिए, और जो नो गो सिरा है ये होल में नहीं जाना चाहिए, ठीक। अगर ये होल में चला गया तो हमारा होल क्या है, ओवर साइज है। तो यहाँ से निकल के आता है कि गो सिरे, नो गो सिरे का प्रयोग कब करते हैं, तो जब हमें अपर डेविएशन चेक करनी होती है, ऊपरी लिमिट, ऊपरी सीमा चेक करनी होती है होल की, तो वहाँ पर नो गो गेज का प्रयोग किया जाता है। तो ये ऑप्शन आपको क्लियर होनी चाहिए, ठीक। गो का प्रयोग कब करेंगे, उसकी लोअर लिमिट को चेक करने के लिए। नो गो का प्रयोग कब करेंगे, अपर लिमिट चेक करने के लिए। अपनी सिंपल भाषा में समझेंगे, गो का मतलब जाना चाहिए अंदर, नहीं गया तो मतलब छोटा है। नो गो का मतलब नहीं जाना चाहिए ये, और अगर बाई चांस अगर नो गो चला गया अंदर तो मतलब क्या हो गया, ये बड़ा हो गया है। तो यहाँ से आप इसको समझ सकते हैं। बात की है 77 नंबर क्वेश्चन की, जहां पर पूछा गया है in a grinding wheel grade denotes the, इसे कोई ग्राइंडिंग व्हील है, इसमें ग्रेड किसको प्रदर्शित करता है, ग्रेड का मतलब क्या होता है। ऑप्शन दिया गया है grain size, type of abrasive, hardness या फिर स्ट्रक्चर। तो ग्रेड का मतलब क्या होता है, हार्डनेस होता है। अगर ग्रेड की परिभाषा बताई जाए कि ग्रेड ऑफ ग्राइंडिंग व्हील क्या होता है, तो ग्रेड की परिभाषा ही होती है कि यह बॉन्ड की कठोरता को प्रदर्शित करता है। जो भी हम बॉन्ड यूज करते हैं ग्राइंडिंग व्हील में, तो उसकी सामर्थ्य, उसकी कठोरता को किसके द्वारा पता लगाया जाता है, तो उसकी कठोरता, उसकी हार्डनेस को पता लगाया जाता है ग्राइंडिंग व्हील के ग्रेड के द्वारा। ग्रेड कितने से कितने तक होते हैं, तो बेसिकली ये ए से लेकर के जेड तक पाए जाते हैं, जिसमें ए से एच तक जो हमारा होता है मुलायम ग्रेड के अंतर्गत आता है, आई से लेकर के पी तक जो होता है ये मीडियम ग्रेड के अंतर्गत आता है, और क्यू से लेकर के जेड तक ये हार्ड ग्रेड के अंतर्गत आते हैं। अब यहाँ से पूछा जाता है अगर हमें सॉफ्ट मेटल मीन्स मुलायम धातु की ग्राइंडिंग करनी है तो किसका प्रयोग करेंगे, ठीक। तो मुलायम धातु की ग्राइंडिंग के लिए हम क्या करेंगे, हार्ड ग्रेड वाले कठोर धातु का प्रयोग करें। कठोर मीन्स जो मुलायम सॉफ्ट मेटल की हमें ग्राइंडिंग करनी है तो हार्ड ग्रेड वाले व्हील का प्रयोग करेंगे, और अगर हमें हार्ड मेटल की ग्राइंडिंग करनी है तो सॉफ्ट ग्रेड वाले ग्राइंडिंग व्हील का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अब कठोर धातु काटते समय क्या होता है, बेसिकली जब हम हार्ड धातु काटते हैं तो उस समय जो एब्रेसिव होते हैं वो जल्दी से ब्लंट हो जाते हैं, ठीक। लेकिन जो कमजोर बांड से वो बंधे होने के कारण शीघ्र निकल जाते हैं, तो इसीलिए हम क्या करते हैं, सॉफ्ट ग्रेड व्हील का प्रयोग करते हैं। अगर हम हार्ड ग्रेड का प्रयोग करेंगे हार्ड को ग्राइंड करने के लिए तो ब्लंट जल्दी हो जाएंगे, लेकिन बांड हार्डनेस उसकी ज़्यादा होगी, कठोरता ज़्यादा होगी, तो जल्दी वो मतलब झड़ेंगे नहीं, अपने स्थान से हटेंगे नहीं, तो हमारा क्या होगा, तो वहाँ पर ग्लेजिंग की समस्या आ जाएगी और हमारा वो सरफेस सही से फिनिश नहीं होगा। इसीलिए सॉफ्ट के लिए हार्ड और हार्ड के लिए सॉफ्ट का प्रयोग किया जाता है। ये भी आपका क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया, ठीक है। तो मुलायम धातु के लिए कठोर बांड वाले ग्राइंडिंग व्हील और कठोर धातु के लिए मुलायम बांड वाले ग्राइंडिंग व्हील का प्रयोग किया जाता है। तो ग्रेड किसको प्रदर्शित करता है, हार्डनेस को प्रदर्शित करता है। बात की जाए ग्रेन साइज क्या होता है, तो ग्रेन साइज में जो एब्रेसिव कणों का आकार होता है उसका ग्रिड साइज कितना होता है वो किसके द्वारा पता चलता है, ग्रेन साइज के द्वारा पता चलता है, ठीक। जो कि बेसिकली 10 से लेकर के 24 नंबर हमारा कोर्स होता है। फिर उसके बाद 30 से लेकर के 60 नंबर मीडियम के अंतर्गत आता है, 80 से 180 हमारा फाइन के अंतर्गत आता है। उसके ऊपर बात की जाए 220 से लेकर के 600 नंबर तक यह हमारा वेरी फाइन के अंतर्गत रखा जाता है। तो आशा करते हैं अभी आपको क्लियर हो गया होगा। यहाँ पर जो थर्ड नेक्स्ट ऑप्शन दिया गया है स्ट्रक्चर दिया गया। स्ट्रक्चर क्या होता है, तो ग्राइंडिंग व्हील में एब्रेसिव कण का जो घनत्व है उसकी डेंसिटी क्या है, किस प्रकार उसमें डिस्ट्रीब्यूट है उसके ग्रेन्स, इसका पता कैसे लगता है, तो स्ट्रक्चर के द्वारा इसका पता लगाया जाता है, ठीक है। सिंपल भाषा में देखा जाए तो स्ट्रक्चर का मतलब क्या है, दो एब्रेसिव कणों के बीच कितना गैप है, उनके बीच कितनी दूरी है, ग्रेन जो स्पेसिंग होती वही क्या है, स्ट्रक्चर के द्वारा उसको प्रदर्शित किया जाता है। स्ट्रक्चर बेसिकली दो प्रकार के होते हैं। सबसे पहला होता है डेंस स्ट्रक्चर, जो कि 1 से लेकर के 7 नंबर तक होता है। इसका प्रयोग अच्छी फिनिशिंग के लिए करते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, दो कणों के बीच का गैप काफ़ी कम होता है। दूसरा हमारा होता है ओपन ग्रुप वाला, मीन्स ओपन स्ट्रक्चर वाला। इसमें आता है 8 नंबर से लेकर के 14 नंबर का। इसमें जो दो कणों के बीच का गैप होता है, ग्रेन स्पेसिंग थोड़ी ज़्यादा होती है, तो इसका प्रयोग तेजी से कटिंग के लिए, अधिक मटेरियल हटाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है।
नेक्स्ट यहाँ पर जो एब्रेसिव दिया गया है, एब्रेसिव की बात की जाए तो एब्रेसिव बेसिकली क्या होते हैं, तो ये बहुत ही कठोर पदार्थ होता है जो क्या करता है, बेसिकली ग्राइंडिंग व्हील में कटिंग का काम करता है। एब्रेसिव दो प्रकार के होते हैं। सबसे पहला हमारा होता है नेचुरल एब्रेसिव, जिसके अंतर्गत आते हैं एमरी हो गया, कोरंडम हो गया और डायमंड हो गया, ये सब नेचुरल एब्रेसिव के अंतर्गत आते हैं। दूसरा होता है आर्टिफिशियल एब्रेसिव, जो कि कृत्रिम विधि से आर्टिफिशियल रूप से बनाए जाते हैं, जिसमें हमारा aluminium oxide, silicon carbide, basically ये दो प्रमुख रूप से एब्रेसिव रखे जाते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, 78 नंबर क्वेश्चन की तरफ। ये shape with 7 side is known as, 7 पार्श्वों से युक्त किसी आकार को क्या कहा जाता है? कोई एक ऐसा हमारा मीन्स पॉलीगॉन जिसमें कितने साइड हो, 7 साइड हो, 1 2 3 4 5 6 और यहाँ पर 7 साइड हो, तो ऐसे मीन्स हम आकृति को क्या कहेंगे, तो इसे कहा जाता है हेप्टागोन या सप्तभुज के नाम से जाना जाता है। अगर 5 साइड है तो पंचभुज, 8 साइड है तो ऑक्टागोनल, 6 साइड है तो उसे हेक्सागोनल के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट पूछा गया है 79 number, the cutting fluid used while cutting aluminium. Aluminium को काटते समय कौन सा कटिंग फ्लूइड, किस तरल कर्तन तरल का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर प्रयोग किया जाता है मिट्टी का तेल, केरोसिन ऑयल का प्रयोग करते हैं। जब कभी भी हम एल्युमिनियम में ड्रिलिंग, टैपिंग, रीमिंग कुछ भी कोई भी मशीनिंग ऑपरेशन करते हैं एल्युमिनियम में, या फिर कॉपर में भी कोई मशीनिंग ऑपरेशन करते हैं, तो उस समय केरोसिन ऑयल का प्रयोग किया जाता है। दूसरा यहाँ पूछा जाता है कास्ट आयरन की मशीनिंग करते समय किसका प्रयोग करते हैं, तो कास्ट आयरन की हम ड्राई मशीनिंग करते हैं या फिर कह सकते हैं ड्राई एयर का प्रयोग करते हैं, सूखी हवा का प्रयोग करते हैं, क्योंकि कास्ट आयरन में फ्री ग्रेफाइट पाया जाता है जो कि सेल्फ लुब्रिकेशन का काम करता रहता है। ठीक, और जनरली जो प्रयोग किया जाता है अदर के लिए, जैसे माइल्ड स्टील वगैरह हो गए, इन सब के लिए यहाँ पर प्रयोग किया जाता है सोल्यूबल ऑयल प्रयोग किया जाता है। सोल्यूबल ऑयल में क्या होता है, हमारा ऑयल और वाटर का मिक्सचर होता है। ऑयल और वाटर का मिक्सचर कितना होता है, ऑयल 1 होता है और वाटर कितना होता है, 20 होता है। तो ये भी कई बार ऑप्शन क्वेश्चन में पूछा जाता है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, the shape of a rasp cut file. Rasp cut file का आकार कैसा होता है? तो कई बार क्वेश्चन ये आ चुका है। रेस्प कट फाइल का आकार होता है हाफ राउंड, अर्धगोलाकार शेप में पाई जाती है। जो इसके तीत होते हैं इंडिविजुअल कटे होते हैं, शार्प होते हैं, ठीक है, तीक्ष्ण कोने वाले होते हैं। इसका प्रयोग सॉफ्ट मेटल की फाइलिंग के लिए, जैसे कि वुड हो गया, लेदर हो गया, प्लास्टिक हो गया, तो इसकी फाइलिंग के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, हाफ राउंड फाइल का प्रयोग किया जाता है। बात की जाए ट्रायंगुलर फाइल की, तो इसका प्रयोग कहाँ करते हैं, तो 60 डिग्री से अधिक कोनों वाले जो भी हमारे ग्रूव होते हैं, तीक्ष्ण कोने होते हैं, उनको फाइलिंग के लिए ट्रायंगुलर फाइल का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पर दूसरी आती है नाइफ एज फाइल, उसका प्रयोग 10 डिग्री से अधिक जो भी ग्रूव होते हैं उसकी फाइलिंग के लिए प्रयोग करते हैं। फ्लैट फाइल जनरल प्रयोग की जाती है।
नेक्स्ट, राउंड फाइल का प्रयोग कहाँ करते हैं? तो कोई भी हमारी गोलाकार आकृति, उस होल को हमें क्या करना है, थोड़ा सा बड़ा करना है, तो वहाँ पर हम क्या करेंगे, सिंपली राउंड फाइल का प्रयोग करते हैं, ठीक है। हाफ राउंड फाइल का प्रयोग कहाँ करते हैं? तो इंटरनल जो हमारे मीन्स इरेगुलर इंटरनल ग्रूव होते हैं उसकी फाइलिंग के लिए हाफ राउंड फाइल का प्रयोग करते हैं। तो आशा करते हैं ये सारे क्वेश्चन आपको क्लियर हो गए होंगे। अगर किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है, कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आता है, तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम लिंक का दिया गया है, व्हाट्सअप नंबर दिया गया है, आप वहाँ भी कांटेक्ट करके आप क्या कर सकते हैं, अपने डाउट को पूछ सकते हैं। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में अपना मीन्स फीडबैक जरूर दें, जिससे हमें क्या होता है, एक मोटिवेशन मिलता है। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के बीच शेयर करिएगा, जिससे कि और लोगों को भी क्या हो सके, बेनिफिट मिल सके। वीडियो को और कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है इसके बारे में भी आप अपनी राय दे सकते हैं। इस सारे PDF को प्राप्त करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करिए। साथ ही साथ आपको प्लेलिस्ट की भी लिंक दी गई है WCS master science master classes की, उसको भी आप वॉच करिए कि इसरो के एग्जामिनेशन में बेसिकली 30% जो होता है नॉन टेक्निकल पूछा ही पूछा जाता है। तो वीडियोस जो है आपको वर्कशॉप कैलकुलेशन की काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली हैं। तो मिलते हैं नए वीडियो में एक नए पेपर के साथ, तब तक के लिए good day, best of luck, bye bye.